दादी मा की 27 पेश्ट हेल्थ टिप्स श्वाद से लेकर सिहत तक समय निकाल कर जरूर सुने बहुत काम आएंगे नमबर 1 खजूर में अच्छी मात्रा में आईरन पाया जाता है जो लोग अधिक ठाकान या कमजोरी महशूस करते हैं उनमें आईरन की कमी होती है अतह उन्हें दिन में तीन से चार खजूर का सेवन जरूर करना चाहिए नमबर 2 सिर दर्द होने पर तवे पर लोग को भून ले अब भूनी हुई लोग को सुहने से सिर का दर्द तुरंत बंद हो जाता है नमबर 3 मेथी दाना पीस कर एक चम्मच एक गिलास पानी में उबाल कर नित्य पीए मीठा नमक कुछ भी नहीं डाले इससे आउ नहीं बनेगी सूगर कंट्रोल रहेगी और जोडों के दर्द भी नहीं होंगे और पेट भी ठीक रहेगा नमबर 4 नेबू में गिरिशरीन और गुलाब जल एक साथ मिलाकर इसी तोचा पर लगाने से तोचा में कसावट आती है और मात एक सप्था के अंदर प्राकृतिक निखार भी दिखता है नमबर 5 सोयाबीन साकहारी खाने में सबसे ज़्यादा प्रोटीन वाली चीज है केवल 100 ग्राम सोयाबीन में 400 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा नमबर 6 मुह में पानी का कुला भर कर नेत्र धोएं ऐसा दिन में तीन बार करें जब भी पानी के पास जाएं मुह में पानी का कुला भर ले और नेत्रों पर पानी की छीटे मारे और उसे धोएं मुह का पानी एक मिनट बाद निकाल कर पुना कुला भर ले मुह का पानी गर्म ना हो इसलिए बार-बार कुला नया भरते रहे इससे आपकी आखों की अरोग सक्ति बढ़ती है नमबर साथ तर्बूज खाने से दिमाग सांध रहता है नमबर आट केला दोपार को खाना खाने के बाद खाने से शरीर को फाइदा पोचता है केले को कभी भी खाली पेट नहीं खाए अगर आप दिल के मरीज है फिर तो आपको ऐसा बिलकुल भी नहीं करना है नमबर नौ रोटी बनाते समय हाथ जल जाए तो आलू काट कर उसका टुकड़ा लगा ले आराम मिल जाएगा नमबर दस काले चने में प्रोटीन तो होता ही है साथ में फाइवर आइरन भी होता है आइरन होने की वज़ा से इससे खोन की कमी नहीं होती नमबर एक ग्यारा जोते में थोड़ा सा बेकिंग सोड़ा डाल कर रात भर के लिए रखने से जोते की बदबु खत्म हो जाती है नमबर बारा दोध के साथ नमक अथ्वा नमकीन पदार्थ खाने से बिविन प्रकार के चर्म रोग होते है नमबर तेरा एक चमस शहद गर्म करके दिन भर में एक बार खाने से कफ की समस्या दूर हो जाती है नमबर चौदा मोसे प्याज लहसुन की बदबूदूर करने के लिए ग्रेन टी पीना सबसे अच्छा उपाय होता है नमबर पंध्रा पेट ज़ादा बढ़ गया है तो लहसुन के रस से पेट पर मालिस करने से पेट कम होने लगता है नमबर सोला बालों को इस्पा करना चाहते हो तो भूल कर भी पालर वालों के पास मत जाना नहीं तो बालों को जला कर राह कर देंगे बालों को घर पर इस्पा करना है तो एक चमचीनी ले थोड़ा सा नारियल तेल और अपना मन पसंद कोई सैंपू ले लाश्ट में एलोवेरा जिल डाल कर मिक्स करके नहाते वक्त इसे अपने बालों को वास कर ले फिर आप देखना आपके बाल इतना ज़्यादा सिल्की और मूलायम हो जाएंगे कि बालों को इस्पा करने के लिए आपको पालर में जाने की कभी जरूरत ही नहीं पड़ेगी नमबर 17 आम के पत्ती चवाने से डात साफ होते हैं नमबर 18 अपने काले पड़े पैरों को एकदम चाज जैसा चमकाए सिर्फ एक निचुरल रेमेडी लगा कर इसके लिए आपको एक चमच नमक लेना है उसमें किसी भी कमपनी का एक पैकिट सैंपू डाले सैंपू डालने के बाद उसमें आदा चमच नीबू का रश डाले फिर इसमें आदा चमच सोडा डाले और फिर थोड़ी सी हल्दी डाले हल्दी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें अब इस पेश्ट को अपने काले पन हिसे पन लगाए इसकी इन कितनी भी काली हो इसे लगाने से एकदम गोरी हो जाएगी नमबर 19 काली मिर्च खाने से शर्दी खासी ठीक होती है नमबर 20 कैंसर के रोगी का जो दवाई चल रही है उसे चलने दे किन्त उसके साथ सीसम के पेड़ की पत्ती का जूस 15 दिनों तक पिलाए उसके बाद सीसम के पत्तों का रोजाना चबाना शुरू कर दे आप यकीन करें देखते ही देखते बहतरीन नतीजे आने शुरू हो जाएगे और कैंसर जैसी घातक बिमारी खत्म हो जाएगी 21 भोज़न ना पचे तो गर्म पानी पीएं केला ना पचे तो इलाची खाये पनी ना पचे तो भुना हुआ जीरा खाये और कढ़ी ना पचे तो करीपता चबाये 22 नरियल के तेल में थोड़ी सी हल्दी मिला कर दातों पर लगाने से दातों में चमकाती है गर्दन के कालापन को दूर करने के लिए दो सी तीन चमज बेकिंग सोड़ा और प्रयाप्त पानी मिला कर पेष्ट बना ले अब इस पेष्ट को गर्दन पर लगाए और सुखने के बाद साफ पानी से धोले इससे आपके गर्दन का कालापन दूर हो जाएगा नमबर चौबिस टमाटर खाने से आखों की रोसनी बढ़ती है नमबर पचीज मुँफली बजन बढ़ाने एवं मसल्स बढ़ाने में सबसे अच्छी है मुँफली में बादाम से ज़्यादा नियूट्रिशन्स पाए जाते हैं और यहाँ बादाम के मुकाबले काफी सस्ते भी होते हैं नमबर चौबिस चावल के साथ दही, दोद के साथ केले और देशी घी के साथ रोटी ग्रिन टी के साथ नेवू, हल्दी वाले दोद के साथ काली मिर्च और उबलेवे चने के साथ टमाटर यह जितने भी कॉम्बिनेशन है, यह सब अमरित के समान है क्योंकि इसकी सेवन से आपके सरीर और दिमाग की सभी प्रकार की कमजोरी दूर हो जाएगी नमबर 27, भोजन करने के पसाथ, पान, गोड या सौफ, खाने से पाचन अच्छा होता है तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी से भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन को आल पर सेट कर लें ताकि आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद